अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बारिश में सबसे ज़्यादा बनने वाला स्नैक्स mangode, जो कि आप सबको और हमें भी बहुत पसंद है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं mangode बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, आइए चलिए देखते हैं।
ये देखिए मैंने दाल ली है, इसे मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो दिया था। तो ये देखिए इस तरह से गल जाना चाहिए और इसके छिलके थोड़े बहुत जो निकले हैं वो ठीक है, बाकी इसमें रखना है हमें ताकि इसी से क्रिस्पीनेस आती है। ये मैंने लहसुन की एक गांठ ली है चॉप करके, एक चम्मच कुटा हुआ गरम मसाला, दो चम्मच सौंफ है और ये मैंने लिया है कुटे हुए धनिया एक चम्मच और ये हरा धनिया एक कटोरी, पाँच से छः मिर्चें ली हैं हरी मिर्चें काट के, और ये मैंने लिया है आधा चम्मच हींग और एक से डेढ़ इंच का अदरक को क्रश कर लिया है और ये डेढ़ चम्मच मैंने नमक लिया है और ये तीन से चार मैंने प्याज लिए हैं। तो अब मैं सबसे पहले इसे ग्राइंडर में पीस लूँगी और इसमें हमें पानी नहीं डालना है, बस ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा आप पानी डालिए। इसका हमें बैटर थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा ये पिस गया है। तो इस तरीके से ये थोड़ा दरदरा ही पीसना है हमें। तो ये मैंने इसको देखिए पूरा पीस लिया है। थोड़ा दरदरा ही पीसेंगे ताकि इसी से ये क्रिस्पीनेस आती है। तो ये मैंने एक बोल में निकाल लिया है और इसमें मैं सारे मसाले डाल दूँगी। मैंने हरी मिर्ची डाल दी है और इसके साथ ही मैंने इसके अंदर हरा धनिया भी डाल दिया है और सारे जो मैंने मसाले लिए हैं वो सारे मसाले मैं इसके अंदर डाल दूँगी। ये मैंने अदरक लिया है क्रश करा हुआ, ये लहसुन भी इसमें डाल दिया है और प्याज। तो ये सारी चीज़ों से क्या होता है कि जो हम mangode बनाएंगे उसमें बहुत ही सॉफ्टनेस आती है और क्रिस्पीनेस भी आती है। तो ये देखिए मैंने नमक डाल दिया है इसके अंदर और साथ साथ ये हींग भी डाली है। तो हींग जो है हमारी थोड़ा सा खुशबू के लिए हमें डाली जाती है और ये सौंफ डाल दी है और कुटे हुए धनिए डाल दिए हैं। तो इन सारे मसालों को हम अच्छी तरह से अब मिक्स करेंगे। और ये देखिए सौंफ भी डाली है अब और ये अच्छी तरह से मिक्स करके अब इसके अंदर हम लाल मिर्च पाउडर भी डालेंगे। ये मैं दिखाना भूल गई थी। तो इसको देखिए अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को अच्छी तरह से हमें दाल के साथ मिक्स कर लेना है। अब मैं एक पैन रखूँगी और उसके अंदर मस्टर्ड ऑयल डालूँगी। मंगोड़ों को मस्टर्ड ऑयल में ही हमें सेकना चाहिए क्योंकि इससे एक अच्छा सा फ्लेवर निकल के आता है। तो ये देखिए इस तरह से हमें ये गोल गोल थोड़े से दबा के तेल में डालना है। अगर हम गोल गोल डालेंगे तो ये थोड़े से अंदर से कच्चे रह जाते हैं, तो थोड़ा सा इसको फ्लैट करना है हमें। और इस तरीके से मैं पैन में डालूंगी। ये देखिए।
थोड़ा सा उठा के उसको अंगूठे से थोड़ा दबाएँ और फिर इसमें डाल दें। ये देखिए मैंने सब डाल दिए हैं और इसको फिर मैं अभी हाथ नहीं लगाऊँगी, फिर थोड़ा सा सिक जाए तो उसके बाद मुझे इनको पलट देना है। तो ये देखिए कितने अच्छे से क्रिस्पी से सिकने लगे हैं। तो अब मैं इसको आगे पीछे चलाकर पलट लूँगी और ये देखिए मेरे सिक चुके हैं। अब मैं इसको प्लेट में निकालूँगी। तो आप लोग भी ट्राई कीजिए और ये लीजिए मेरे mangode तैयार हैं और हरी चटनी के साथ आप लोग भी इंजॉय कीजिए। तो देखिए गर्मा गर्म कितने ही अच्छे लग रहे हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी बने हैं। तो आप लोग भी ट्राई कीजिए।
तो लीजिए देखिए कितनी जल्दी हमारे स्नैक्स तैयार हो चुके हैं और मैंने इनमें बहुत से जो इंग्रेडिएंट्स नए डाले हैं तो ये बहुत ही लाजवाब और जायकेदार बने हैं। तो आप लोग भी ट्राई कीजिए और फिर मुझे बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो चलती हूँ और फिर मिलती हूँ अपनी न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा। Bye bye.